जम्मू और कश्मीर के पुलवामा जिले में 20 से 22 फरवरी 2016 तक चले पंपोर भवन हस्तक्षेप ऑपरेशन के दरमियान captain Tushar ने गंभीर रूप से जख्मी लांस नायक ओम प्रकाश को गोलीबारी से बचाने के लिए खुद को जोखिम में डाल दिया। तीसरे तल पर पहुंचते समय उनके दल पर आतंकवादियों ने एक कमरे से हमला कर दिया। इसकी परवाह न करते हुए captain Tushar mahajan ने ग्रेनेड से हमला किया और कमरे को खाली करवा दिया, जिसमें गोलीबारी से आग लग गई थी। भवन से निकलते समय आगे के कमरे से हो रही भीषण गोलीबारी के कारण उन्हें वहीं रुकना पड़ा। अपने दल के लोगों को खतरे में देखकर captain Tushar साथ-साथ गोलियां चलाते रहे और ग्रेनेड फेंकते हुए आगे बढ़े। इसी दौरान आतंकवादियों की गोलियां captain Tushar के पैरों में लगी, जिससे वे बीच में ही लड़खड़ा गए। बुरी तरह से लहूलुहान captain Tushar mahajan ने उस असहनीय दर्द को बर्दाश्त करते हुए जवाबी गोलीबारी से आतंकवादी को घायल कर दिया। भवन खाली कराने के दौरान उनके हाथ में पुनः गोली लगने से वे बुरी तरह जख्मी हो गए और अपनी अतुलनीय शक्ति, आक्रामकता और अपने अदम्य साहस का प्रदर्शन करते हुए captain Tushar ने आतंकवादी को मार गिराया और वीर गति को प्राप्त हुए। captain Tushar mahajan ने एक आतंकवादी का सफाया करने और अपने जख्मी साथी को बचाकर निकालने के दौरान अदम्य साहस, शूरवीरता और प्रेरक नेतृत्व का प्रदर्शन करते हुए अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। स्वर्गीय captain Tushar mahajan के पिता श्री देवराज गुप्ता और साथ में उनकी माता श्रीमती आशा रानी गुप्ता।